आप सभी साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आज के समाचार पत्र में आपके विद्यालय के खुलने की कुछ सूचनाएं मिल रही हैं। ऐसी संभावनाएं जताई जा रही हैं कि 16 जून से आपका विद्यालय खुल सकता है। तो दोस्तों चलिए इस संदर्भ में क्या है समाचार, इसे देख लेते हैं। दोस्तों अब आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे 16 से खुल सकते हैं परिषदीय विद्यालयों के ताले। ये लखनऊ से रिपोर्ट लगी है। राजधानी में मार्च के मध्य से बंद चल रहे बेसिक शिक्षा परिषद विद्यालयों के ताले 16 जून से खुल सकते हैं। कोरोना की तीव्रता को देख शिक्षकों को भी विद्यालय आने से मना कर दिया गया था, लेकिन अब शिक्षकों का मानना है कि 16 जून से उनको विद्यालय आने को निर्देश किया जा सकता है। हालांकि विभागीय अधिकारी इसे लेकर कुछ भी कहने से बच रहे हैं। शिक्षकों के अनुसार अब संक्रमण काफ़ी कम हो गया है और शहर पूरी तरह से अनलॉक हो चुका है। वहीं इस शीतकालीन अवकाश लागू होने से ग्रीष्मकालीन अवकाश में 15 दिन की कटौती कर दी गई है। इसे देखते हुए 16 जून से शिक्षकों के लिए विद्यालय खुल सकते हैं। शिक्षकों के अनुसार विद्यालय बंद होने से बच्चों का टीसी जारी करना, पंजीकरण करना समेत अन्य प्रशासनिक कार्य करने में बाधा आ रही है। दोस्तों यहाँ पे एक बात बताना चाहूँगा, अगर आपको स्मरण होगा तो पिछले सत्र में टाइम एंड मोशन का एक आदेश आया था, उसमें स्पष्ट तौर पे कहा गया था कि 20 मई से और 15 जून तक ग्रीष्मावकाश रहेगा और जो इसमें 15 दिन की कटौती हो रही है उसमें 31 दिसंबर से 14 जनवरी तक शीतावकाश रहेगा और ये इसी सत्र यानी कि 2021-22 से ही लागू होना है। तो ऐसे में दोस्तों जो कैलेंडर है विद्यालय का, उसके हिसाब से 16 जून को विद्यालय खुलना है, लेकिन कोरोना के कारण आगे क्या होगा फैसला इस पे भविष्य तय करेगा। लेकिन यहाँ पे जो सबसे बड़ा कारण है विद्यालय खुलने का वो ये है कि ऑनलाइन पढ़ाई में सहायता करेंगे प्रेरणा साथी, यानी कि प्रेरणा साथी का चयन करने के लिए बच्चे तो विद्यालय नहीं आएंगे, लेकिन अध्यापकों के जाने की संभावनाएं प्रबल लग रही हैं। चलिए देखते हैं इसमें क्या कुछ दिया गया है। अभिभावक के पास स्मार्टफोन न होने से परिषदीय विद्यालयों के बच्चे ऑनलाइन पढ़ाई का लाभ नहीं ले पा रहे हैं। ऐसे में प्रेरणा साथी उनकी इस बाधा को काफ़ी हद तक दूर करेंगे। महानिदेशक स्कूली शिक्षा विजय किरण आनंद ने इसे लेकर निर्देश जारी किए हैं। इसके अंतर्गत विद्यालयों को अपने आसपास के ऐसे 10 लोगों की तलाश करेंगे जो बच्चों को पढ़ाने के लिए स्वेच्छा से अपना स्मार्टफोन दे सकें। विद्यालय के इंचार्ज उनके मोबाइल को प्रेरणा ऐप पर पंजीकरण कराकर ई पाठशाला की सामग्री मुहैया कराएंगे। साथ ही मोबाइल नंबर विद्यालय के व्हाट्सएप ग्रुप से भी जोड़ा जाएगा ताकि शिक्षक जानकारी समेत असाइनमेंट प्रेषित कर सकें। ये साथी बच्चों को शिक्षण सामग्री साझा करेंगे। तो दोस्तों इस तरह से जो सबसे महत्वपूर्ण बात ये है, इसकी संभावना कि 16 से विद्यालय खुलेंगे, वो यही दिख रही है कि ऑनलाइन पढ़ाई में सहायता करने के लिए प्रेरणा साथी का चयन करना। और इसके अलावा दोस्तों विभाग से कोई इस तरह का कोई आदेश अभी नहीं आया है। जब भी कोई आदेश आएगा तो वो अपडेट मैं आपके सामने वीडियो के माध्यम से निश्चित रूप से लेके आऊँगा। तो दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।